दोस्तों, ये जो सामने आप देख रहे हैं ये है portulaca. इसको मॉसरोज या नाइन ओ क्लाक भी बोलते हैं, कई नामों से जाना जाता है। और ये इसका जो फ्लावरिंग सीजन होता है इसके बारे में बताऊं मैं आपको, सर्दियों को छोड़कर इसमें पूरी गर्मियाँ फ्लावरिंग होती है। खास करके जो mansoon सीजन होता है उसमें बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग होती है। सर्दियों में ये पौधा डॉर्मेंसी में चला जाता है और जैसे जैसे गर्मियाँ शुरू होती हैं पौधा ग्रोथ करने लग जाता है और mansoon के आते आने तक पौधा अच्छे से फ्लावरिंग करने लग जाता है। बहुत ही इजी टू ग्रो है, बहुत ही कम केयर में पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रो होता है और ढेर सारी फ्लावरिंग करता है। देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। आज इसके बारे में हम बात करें कुछ छः सात टिप्स में कि इसकी केयर कैसे करनी है, कहाँ इसे रखनी है, कितनी वाटरिंग करनी है, mansoon सीजन में क्या कंपोस्ट इसमें देनी चाहिए जिससे कि जो फूल आ रहे हैं वो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में आए और बड़े जो फूल की साइज़ है वो काफ़ी बड़ी आए। ऐसे नॉर्मली फूल जो है छोटे छोटे साइज़ में आते हैं तो उनको कैसे बड़ा किया जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके लिए हम कि गमला कैसा लेना है। आप इसको किसी भी तरह के गमले में लगा सकते हो जिसकी गहराई आपकी चार से पाँच इंच हो। आप जैसे ये मेरा देख सकते हो पाँच इंच की गहराई में ये लगा हुआ है और काफ़ी अच्छे से खिला फैला हुआ है और इसमें कलियां आप देख सकते हैं साथ में फूल बन के जो मुरझा चुके हैं और नए फूल भी खिल रहे हैं। आप डीप पॉट भी ले सकते हो, उसमें भी काफ़ी अच्छे से ग्रो होता है। बहुत ज़्यादा डीप पॉट लेने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इसको हमें फैलाना है चारों तरफ, रूट इसकी हर ब्रांच से निकलती, तो जितना चौड़ा पॉट होगा उतना अच्छा खूबसूरत देखने को लगता है ये। अब इसके लिए जो मिट्टी बनानी है दोस्तों वो होनी चाहिए पोरस, वेल ड्रेन, जिसमें पानी बिल्कुल भी होल्ड नहीं होना चाहिए क्योंकि जो इसकी पत्तियां होती हैं वो मॉइस्चर को होल्ड किए हुए होती हैं। तो एक्सेस वाटर में ये जो है इसमें फंगस पैदा होती है, रूट से डैमेज होती हैं और पौधा भी फंगस बहुत जल्दी इसमें फंगस की प्रॉब्लम आने लग जाती है जिससे कि पौधा खराब होने लग जाता है। तो मिट्टी को आपको वेल ड्रेन्ड बनाना है जिसमें बिल्कुल भी पानी होल्ड ना हो। अब तीसरी चीज़ दोस्तों, इसकी प्लेसिंग कहाँ करनी है। तो प्लेसिंग इसको आपको रखना है फुल्ली आउटडोर, चाहे बारिश हो धूप हो, पूरी तरह से इसको आपको बाहर रखना है। बारिश जितनी भी होती है पानी इसमें गिरे और पानी ड्रेन हो जाए। बस एक चीज़ का केयर करना है, इसमें पानी अगर होल्ड होता है तो बारिश के बाद आप इसका पानी गमले को टेढ़ा करके निकाल दीजिए, इसमें होल्ड मत होने दीजिए। बाकी दिन भर की धूप चाहिए पौधे को, कोई दिक्कत नहीं है। बारिश हो पूरे टाइम बारिश में रखिए, पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करेगा। बारिश के बाद एक चीज़ जो नोटिस करने वाली है, केयर करने वाली है, वो जो फूल होते हैं हमारे, देखिए फूल ड्राई होते हैं और जब इस पर बारिश का पानी पड़ता है तो ये सड़ने लगते हैं पौधे पे। तो इस सड़ने की वजह से इससे फंगस पैदा होता है, तो आपको उसे टाइम टू टाइम हटाते रहना है जिससे कि फंगस पैदा ना हो। अब बात करते हैं पौधा मिलेगा कहाँ से, लगाना कैसे है। नर्सरी से आप खरीद के ले आ सकते हैं या फिर आपके आसपास कहीं भी आपको ये लगा हुआ दिख जाए, आपको सिर्फ एक एक इसकी जो है ब्रांच, अगर ज़्यादा हो पाए तो ज़्यादा ले लें, एक ब्रांच भी आपको मिलती है और इसके कुछ टुकड़े करके आप लगा देते हैं तो आपको मात्र दो से चार दस दिन के अंदर आपको उसमें उस ब्रांच में ग्रोथ और ग्रोथ में फिर कलियां देखने को मिल जाएंगी। बहुत ही ईजी टू प्रोपोगेट है, कटिंग से बहुत ही ईजिली लगता है। तो अगर दो चार ब्रांच आपको कहीं से मिल जाती हैं तो कटिंग आप इसकी ले आके किसी भी मिट्टी में कहीं भी बारिश में लगा देंगे, बहुत ही ईजिली प्रोपोगेट होने लग जाता है।
तो आपको पैसे भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं, ईजिली आपको ये पौधा और एक बार आप लगा देंगे तो पूरा गार्डन आप इससे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, भर सकते हैं। अब बात करते हैं वाटरिंग की। वाटरिंग हमें इसमें करना है, अगर बारिश हो रही है आपके यहाँ कॉन्टीन्यूस, हर एक दिन के बाद बारिश हो रही है तो वाटरिंग बिल्कुल भी मत कीजिए। अगर बारिश नहीं हो रही है तो दो दिन में एक बार आप इसमें अच्छे से वाटरिंग कर दीजिए, उसके बाद पौधे को छोड़ दीजिए। बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता इस पौधे को नहीं होती है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया इसकी जो पत्तियाँ होती हैं या फिर जो इसकी ब्रांचेज होती हैं वो मॉइस्चर को होल्ड किए हुए होती हैं। मैं आपको दिखाता हूँ एक पत्ती तोड़कर, ये देखिए जैसे ये मैंने पत्ती ली हुई, अब इसको हम मसलेंगे तो इसमें आपको मॉइस्चर मिलेगा। देखिए तो इस प्रकार से इसमें मॉइस्चर होल्ड होता है, तो आपको बहुत ज़्यादा वाटरिंग की आवश्यकता नहीं है। हाँ, वाटरिंग अगर अंडर वाटर होगा, पौधा ड्राई होने लगता है तो दिक्कत होती है। अब दोस्तों एक बात कर लेते हैं जो इसमें कंपोस्ट हम क्या देते हैं, खास करके रेनी सीजन में। तो दो तरह से हम इसमें कंपोस्ट करते हैं, ड्राई कंपोस्ट और लिक्विड कंपोस्ट। ड्राई कंपोस्ट में मैं आपको दिखाऊं, जो कि मैं नॉर्मली देता हूं रेनी सीजन में, इसमें है नीम खली और सीवीड, ये दोनों चीज़ों को मिक्स करके मैं इसमें ड्राई कंपोस्ट देता हूँ। नीम खली में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, साथ में एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है नीम खली की, जो कि पौधे को जो है फंगस से भी प्रिवेंट करती है और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो है उसकी ग्रोथ के लिए, ओवरऑल ग्रोथ के लिए हेल्पफुल होते हैं। तो इसको हम एक गमले में एक मुट्ठी इस प्रकार से नीचे की तरफ देखिए छींट देते हैं, क्योंकि पूरा गमला जो है इस मॉसरोस से या portulaca से भरा हुआ है, तो नीचे जो है इसमें मिट्टी जो होती है वहाँ तक सनलाइट नहीं पहुँच पाती है, तो मिट्टी बहुत जल्दी जो मॉइस्चर होता है मिट्टी का ख़त्म नहीं होता। इस वजह से ज़्यादा ज़रूरी होता है कि इसमें पानी होल्ड ना हो, क्योंकि धूप के ना पहुँचने की वजह से भी मिट्टी में नमी जो होती है वो बनी रहती है। तो इस प्रकार से देखिए हम इसमें महीने में एक बार ये जो कंपोस्ट मैं आपको बता रहा हूँ ये दे देते हैं। साथ में इसमें हम जो आप देखिए इसमें कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा कि हल्का पीलापन आ जाता है, तो वो पीलापन जो होता है दोस्तों वो होता है आयरन की डिफिशियंसी या फिर ओवर वाटरिंग की वजह से। तो आपको ये पहचानना बहुत ज़रूरी है कि ओवर वाटरिंग तो नहीं हो रही, अगर ओवर वाटरिंग होगी तब भी ये पीलापन आपको देखने को मिल जाएगा। बारिश में ये अक्सर हो जाता है, क्योंकि लगातार बारिश में ओवर वाटरिंग तो हो ही जाती है, और अगर ओवर वाटरिंग नहीं है तो आयरन की डिफिशियंसी होती है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। तो हम दो तरह की कंपोस्ट, लिक्विड कंपोस्ट यूज करते हैं हर पंद्रह दिन में एक बार, जिसमें पहला है, देखिए हम इस प्रकार से प्याज के छिलके को पानी में भिगो के कम से कम 24 घंटे छोड़ देते हैं, उसके बाद उसको हम अपने पौधे में यूज कर लेते हैं, जिसमें आयरन फास्फोरस की मात्रा प्रचुर होती है और पौधे की जो फ्लावरिंग होती है वो बूस्ट होती है, साथ में जो पीलापन आता है वो नहीं आने देता है, वो उसकी जो प्रॉब्लम होती है वो भी सॉल्व हो जाती है। तो इस प्रकार से हम ये प्याज के छिलके का जो वाटर होता है भिगा के 24 घंटे बाद यूज करते हैं। और दूसरी चीज़ जो है वो है आप काउडंग कंपोस्ट हो या वर्मी कंपोस्ट हो, उसको 24 घंटे के लिए पानी में भिगा के छोड़ दीजिए और उसको भी हम 15-15 दिन के अंतराल पे अपने पौधे में यूज करते हैं।
इससे जो है पौधे में जो ग्रोथ होती है, ओवरऑल ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। साथ में जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो पौधे को की कमी को पूरी कर देते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों ये कुछ ज़रूरी स्टेप्स हैं जिन्हें फॉलो करके आपको mansoon सीजन में आपका portulaca काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। इसमें कलियों, जो कलियों की साइज़ मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए, ये कलियों की साइज़ देखिए। जब इतनी बड़ी कली होगी तो आप सोचिए फूल भी बड़ी, उसका साइज़ भी काफ़ी बड़ा होगा। तो इस प्रकार से अगर आप कंपोस्टिंग करते हैं तो फूल की साइज़ काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी और ढेर सारी कलियाँ आपके गमले में बनेंगी। अब एक चीज़ लास्ट में मैं आपको बता दूं, बारिश में देखिए खरपतवार बहुत ज़्यादा उगते हैं, तो आपको समय समय पे अपने इसमें से जो गमला है इसमें से खरपतवार या घास जो होती हैं उन्हें समय समय पे रिमूव करना होता है, क्योंकि वो जो होती हैं वो बहुत तेज़ी से फैलती हैं और मिट्टी का जितना भी न्यूट्रिएंट्स होता है वो घास खींच लेती है, तो पौधे को बहुत कम मिल पाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको करनी है, जिससे कि बाद आपको जो है अपने portulaca में हैवी फ्लावरिंग और फूल की साइज़ भी काफ़ी बड़ी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अगर कोई भी जानकारी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, कोई सवाल हो कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें और वीडियो को जितना हो सके उतना साझा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।